राम राम किसान साथियों, मैं राजकुमार वर्मा एक बार फिर हाजिर हूँ एक नई जानकारी के साथ आपके अपने YouTube channel Rajzagritech की इस नई वीडियो में। किसान साथियों, आज हम बात करेंगे कि हमारी धान की फसल में सरसों की खली और यूरिया का इस्तेमाल कब करना चाहिए। इन दोनों को एक साथ प्रयोग करने से हमारी धान की फसल में क्या रिजल्ट मिलते हैं, क्या-क्या फ़ायदे इनके प्रयोग से मिलने वाले हैं, तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिससे कि आपको एक सही और महत्वपूर्ण जानकारी मिल सके। बात करते हैं किसान साथियों, धान की फसल में सरसों की खली का प्रयोग क्यों किया जाता है, सरसों की खली का धान की फसल में क्या महत्व रहता है। तो किसान साथियों, nitrogen, phosphorus, potash, zinc, sulphur, इनके साथ साथ हमारी धान की फसल के लिए अन्य बहुत से सूक्ष्म पोषक तत्वों की आवश्यकता पड़ती है, जिसके लिए हमें अपनी धान की फसल में नीम की खली या सरसों की खली का इस्तेमाल करना होता है, क्योंकि इनके अंदर छः से सात पोषक तत्व उपस्थित रहते हैं, जो कि हमारी धान की फसल के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। तो इन खलियों को इस्तेमाल करने से हमारी फसल में इन सूक्ष्म पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाती है। इसके साथ साथ हमारी जो फसल है वह बहुत अच्छे से ग्रोथ करके चलती है। तो इसके लिए हम अपनी धान की फसल में सरसों की खली या नीम की खली का इस्तेमाल करते हैं। बात करें किसान साथियों, सरसों की खली और नीम की खली का इस्तेमाल कितनी मात्रा में करना है, तो इसके लिए आपको पाँच से छः किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से नीम की खली या सरसों की खली लेनी है। बात की जाए इनके लगाने के तरीके की, तो आपको इन खलियों को बहुत ही बारीक करके पीस लेना है, जिससे कि आप उसे आसानी से यूरिया के साथ मिलाकर बिखेर सकें। बात करें कि किसान साथियों, क्या हम नीम की खली को यूरिया के साथ मिलाकर लगा सकते हैं या नहीं, तो बिल्कुल किसान साथियों, इनको मिलाकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नीम की खली या फिर सरसों की खली को हम आसानी से यूरिया के साथ मिलाकर लगा सकते हैं। इसको लगाने से कोई भी निगेटिव इम्पैक्ट आपको अपनी फसल में देखने को नहीं मिलेगा। किसान साथियों, जब भी आप नीम की खली या सरसों की खली का इस्तेमाल अपनी धान की फसल में करते हैं तो आपकी फसल बहुत ही अच्छी तरह से ग्रोथ करके चलती है। फसल में पीलापन की समस्या देखने को नहीं मिलती है और आपकी फसल में जो कल्लों की संख्या है उसमें भी बढ़ोतरी देखने को मिलती है। तो किसान साथियों, आप अपनी धान की फसल में इन खलियों का इस्तेमाल आसानी से कर सकते हैं। किसान साथियों, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल Rajzagritech को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।